हेलो दोस्तों, रिपीट स्टडी चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा घरेलू सामान के बारे में कि हम अपने घरेलू सामान को इंग्लिश में क्या कहते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, मैंने आपके सामने पहला शब्द लिखा है बेड। तो दोस्तों, बेड माने होता है पलंग। हम, हमारा जो पलंग होता है हम उसे इंग्लिश में कहते हैं बेड। नंबर दो पर है दोस्तों हमारा बेड स्टीड या फिर बंक या फिर कॉट। जो हमारी चारपाई होती है दोस्तों, हम उसे बेड स्टीड या फिर बंक या फिर कॉट तीन नामों से जानते हैं। तो दोस्तों, आप पिक्चर में देख सकते हैं खाट को दिखाया भी गया है और उसकी मीनिंग भी दी गई है। नंबर तीन पर है दोस्तों हमारी bucket, V U C K E T, bucket. Bucket माने होती है हमारी बाल्टी। आप बाल्टी को देख सकते हो और मीनिंग को भी दोस्तों नोट कर लेना। अगला शब्द है दोस्तों हमारा कैंडल। कैंडल माने होती है मोमबत्ती। आप मोमबत्ती को चित्र में देख सकते हो दोस्तों, मोमबत्ती किस तरीके की होती है आपको दिखाई दे रही होगी। नंबर चार पर है दोस्तों हमारा कारपेट। कारपेट माने होता है दरी। जो हमारी दरी होती है हम उसे इंग्लिश में कहते हैं कारपेट। तो आप इसमें देख सकते हो, चित्र में दिखाया भी गया है दरी के लिए। नंबर सिक्स पर है दोस्तों हमारी चेयर। चेयर माने होती है कुर्सी। कुर्सी को आप देख सकते हो, C H A I R chair, chair माने कुर्सी। नंबर सात पर है दोस्तों हमारी comb, C O M B comb. Comb माने होती है कंघी। आठ पर है दोस्तों हमारा couch, C O U C H couch. Couch माने होता है सोफ़ा। जो हमारा सोफ़ा होता है हम उसे इंग्लिश में कहते हैं कॉच। नंबर नौ पर है दोस्तों हमारा कंट्री यार्ड या फिर फोर कोर्ट। तो इसे हम कहते हैं चौक। जो हमारे मकान के सामने वाला जो हिस्सा होता है हम उसे कहते हैं चौक। नंबर दस पर है दोस्तों डोर फ्रेम। डोर फ्रेम माने होता है चौखट। जो दरवाज़ा होता है हमारा उसे हम कहते हैं डोर फ्रेम। डोर फ्रेम माने होती है हमारी चौखट। नंबर ग्यारह पर है दोस्तों हमारी की, के ई वाई की, की माने होती है हमारी चाबी। नंबर बारह पर है दोस्तों हमारा lock, L O C K lock. Lock माने होता है हमारा ताला। जो हमारा ताला होता है हम उसे इंग्लिश में कहते हैं लॉक। नंबर तेरह पर है दोस्तों हमारी pillow, P I double L O W pillow. Pillow माने होती है हमारी तकिया। नंबर चौदह पर है दोस्तों हमारी रूफ। रूफ माने होती है छत। नंबर पंद्रह पर है दोस्तों हमारा सैड। सैड माने होता है छप्पर। जो हमारा छप्पर होता है हम उसे इंग्लिश में कहते हैं shed, S H E D shed. Shed माने छप्पर। नंबर सोलह पर है दोस्तों हमारी स्टेयर्स। स्टेयर्स माने होती हैं सीढ़ियाँ। जो हमारी सीढ़ियाँ होती हैं चढ़ने की छत के ऊपर उन्हें हम कहते हैं स्टेयर। नंबर सत्रह पर है दोस्तों हमारी टेबल। टेबल माने होती है मेज। नंबर अठारह पर है दोस्तों हमारा बरामदा। बरामदे को हम इंग्लिश में कहते हैं बरांडा। तो B E R A N D A H veranda. Veranda माने बरामदा। नंबर उन्नीस पर है दोस्तों हमारी वॉल। वॉल माने होती है दीवार। जो हमारी दीवार होती है हम उसे इंग्लिश में कहते हैं wall, W A double L wall. Wall माने दीवार।
नंबर बीस पर है दोस्तों हमारी window, W I N D O W, window. Window माने होती है खिड़की। आप देख सकते हैं चित्र में दिखाया भी गया है खिड़की के लिए। नंबर इक्कीस पर है दोस्तों हमारी आर्म चेयर। आर्म चेयर माने होता है बहदार कुर्सी। जो बहादार कुर्सी होती है उसे हम कहते हैं इंग्लिश में आर्म चेयर। नंबर बाईस पर है दोस्तों हमारा सोफ़ा। सोफ़ा माने होता है sofa, S O F A, sofa माने सोफ़ा। नंबर तेईस पर है दोस्तों हमारा कपबोर्ड। कपबोर्ड माने होती है अलमारी। जो हमारी अलमारी होती है उसे हम इंग्लिश में कहते हैं cupboard, C U P V O A R D, cupboard माने अलमारी। नंबर चौबीस पर है दोस्तों हमारी clock, C L O C K, clock. Clock माने होती है घड़ी। तो दोस्तों सभी शब्दों को आप साथ साथ नोट करते चलें और आपने अभी तक video को लाइक नहीं किया दोस्तों तो video को लाइक कर दें। नंबर पच्चीस पर है दोस्तों हमारा सिंगल बेड। सिंगल बेड माने होता है एक व्यक्ति के सोने वाला पलंग। नंबर छब्बीस पर है दोस्तों डबल बेड। डबल बेड माने होता है दो व्यक्तियों के सोने वाला पलंग। नंबर सत्ताईस पर है दोस्तों कोट स्टैंड। कोट स्टैंड माने होता है कोट टांगने का स्टैंड। नंबर अट्ठाईस पर है दोस्तों हमारा रिकॉर्ड प्लेयर। रिकॉर्ड प्लेयर माने होता है ग्रामोफोन। नंबर उनतीस पर है दोस्तों हमारा प्लांट्स। प्लांट्स माने होते हैं पौधे। नंबर तीस पर है दोस्तों हमारी सीट। सीट माने होता है चादरा। नंबर इकतीस पर है दोस्तों ब्लैंकेट। ब्लैंकेट माने होता है कंबल, B L A N K E T, blanket माने कंबल। नंबर बत्तीस पर है दोस्तों हमारी वॉशिंग मशीन। वॉशिंग मशीन माने होती है कपड़े धोने की मशीन। आप चित्र में देख सकते हो, चित्र में दिखाया भी गया है वॉशिंग मशीन के लिए। स्पिन ड्रायर। स्पिन ड्रायर माने कपड़े सुखाने की मशीन। नंबर चौंतीस पर है दोस्तों हमारा डस्टबिन। डस्टबिन माने होता है कूड़ादान। जो कूड़ादान होता है उसे हम इंग्लिश में कहते हैं डस्टबिन। नंबर पैंतीस पर है दोस्तों broom, B R double O M, broom. Broom माने होती है झाड़ू। नंबर छत्तीस पर है दोस्तों हमारी chest of drawer. Chest of drawer माने होता है कपड़े रखने की अलमारी। जो कपड़े रखने की अलमारी होती है उसे हम कहते हैं चेस्ट ऑफ ड्रॉयर्स। नंबर सैंतीस पर है दोस्तों कर्टेन्स। कर्टेन्स माने होते हैं पर्दे, C U R T A I N S, curtains माने पर्दे। नंबर अड़तीस पर है दोस्तों हमारा रग, आर यू जी रग। रग माने होता है गलीचा। जो गलीचा होता है उसे हम इंग्लिश में कहते हैं रग। आप चित्र में देख सकते हैं, चित्र में गलीचे को दिखाया भी गया है। नंबर उनतालीस पर है दोस्तों lamp, L A M P lamp. Lamp माने होती है दीपक या फिर बत्ती, लैंप या फिर चिराग जिसे हम बोलते हैं। नंबर चालीस पर है दोस्तों बुक केज। बुक केज माने होता है किताबों को रखने की अलमारी। जो किताबों को रखने की अलमारी होती है उसे हम कहते हैं बुक केज। बुक केज माने। नंबर इकतालीस पर है दोस्तों डोर मैट। डोर मैट माने होता है पायदान। जो डोर के आगे, दरवाजे के आगे बिछा हुआ होता है एक छोटा सा टुकड़ा सा, उसे हम कहते हैं डोर मैट। डोर मैट माने पायदान। नंबर बयालीस पर है दोस्तों आयरन। आयरन माने होती है स्त्री।
नंबर तैंतालीस पर है दोस्तों आयरोनिंग बोर्ड। आयरोनिंग बोर्ड माने होता है इस्त्री करने का बोर्ड। जो हम कपड़े प्रेस करते हैं उसको स्टैंड होता है, उस स्टैंड को कहते हैं ironing board. Ironing board, ironing board माने इस्त्री करने का बोर्ड। आपको चित्र में दिखाया भी गया है, आप चित्र में देख सकते हो दोस्तों। नंबर चवालीस पर है दोस्तों पोस्टर। पोस्टर माने होता है विज्ञापन या फिर पोस्टर या इश्तिहार। नंबर पैंतालीस पर दोस्तों फ्लावर वेज। फ्लावर वेज माने होता है फूलदान। जो हमारा फूलदान होता है उसे हम फ्लावर वेज कहते हैं और वेज भी कहते हैं दोस्तों। नंबर छियालीस पर दोस्तों मिरर। मिरर माने होता है दर्पण। नंबर सैंतालीस पर है दोस्तों टेबल क्लॉथ। टेबल क्लॉथ माने होता है मेज पोश। जो टेबल के ऊपर कपड़ा डाला जाता है उसे हम कहते हैं मेज पोश। नंबर अड़तालीस पर है दोस्तों टेलीविज़न। टेलीविज़न माने होता है टेलीविज़न। नंबर उनचास पर है दोस्तों रेडियो। रेडियो माने होता है रेडियो। नंबर पचास पर है दोस्तों कौशन। कौशन माने होता है तकिया या फिर गद्दी। तो तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। तो दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए दोस्तों, जिससे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो thanks for watching video दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट video में। टेक केयर, कीप प्रैक्टिस।